हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल ए एस पर। आज हम आपको छोटे बच्चे के मोजे बनाना बताएँगे। हमने दो कलर की ऊन ली है, रेड और ब्लैक, और ये दस नंबर की सिलाई ली है और हम इसमें अब फंदे डालेंगे। इस तरह हम फंदे डालेंगे, इसमें इक्कीस फंदे डालेंगे जो एक साल के बच्चे के आ जाएँगे। और हम इस तरह बनाना शुरू करेंगे। इसी तरह हमें सिलाई चलानी है पूरी और फिर लौट कर भी इसी तरह चलानी है। इस तरह हमें ग्यारह सिलाई चलानी है। उसके बाद हम दूसरा कलर लगाएँगे। इस तरह ये देखिए, हमने ग्यारह सिलाई चलाई हैं, उसमें ये पाँच आ गई हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। इस तरह पाँच हो गई हैं। अब यहाँ से हम दूसरा कलर जोड़ेंगे और ये हम दूसरा कलर इस तरह जोड़ लिया है और ये इसी तरह बुनेंगे। पूरी सिलाई लास्ट में थोड़े फंदे छोड़ने पड़ेंगे। छः फंदे हमने छोड़ दिए हैं ये और अब ये छः फंदे हम रेड से बनाएँगे। इस तरह। ये हमारी पूरी चल चुकी है। इस तरह हम फिर वही आगे से ही करेंगे, गांठें गांठें बनानी है हमें। रेड है वो रेड से बनाने हैं, ब्लैक है वो ब्लैक से। इस तरह हम धागे को आगे पीछे कर देंगे और ब्लैक को आगे कर लेंगे और इस तरह देखिए हम पूरी लाइन चला लेंगे। इस तरह इस तरह देखिए ये हम एक लाइन हमने ब्लैक की ये चला दी है। अब हमें रेड की एक चलानी है, एक ब्लैक की चलानी है, फिर एक रेड की, एक ब्लैक की। इस तरह हमें पांच ब्लैक की चलानी है। उसके बाद फिर आगे रेड की चलानी है।
इस तरह देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच ये ब्लैक की चला ली है हमने, ये छठी चल रही है और छठी चलेगी, छः पूरी हो गई हैं। उसके बाद हम जब सातवीं चलाएँगे यहाँ पे ब्लैक की दूसरी लाइन यानी तो हम तीन फंदे छोड़ देंगे। फिर यहीं से इसको आगे कर लेंगे ब्लैक को, यहीं से वापस करेंगे इसे और हर सिलाई पे हम तीन तीन फंदे करके छोड़ते जाएँगे। इस तरह हमारा ब्लैक पूरा ख़त्म हो जाएगा। ऐसे तीन अभी छोड़े, तीन अगली लाइन पे, फिर तीन छोड़ने हैं, फिर तीन तीन बचेंगे, ये तीन बचेंगे इसी, फिर उसके बाद हम ब्लैक फिर से चलाएँगे। इस तरह देखिए हमने ये तीन तीन फंदे करके पूरे कम कर दिए हैं और इस तरह ये हमारी पूरी सिलाई ब्लैक की चल गई है। इसके बाद हम रेड चलाएंगे। इस तरह हम रेड की सिलाई चलाएंगे और ये पूरी सिलाई हमें रेड की चलानी है। ये हमने देखिए रेड से लाइनें चलाई हैं और इसमें तीन तीन करके फंदे कटाए हैं। ये पहले तीन घटाए, फिर तीन, और फिर यहीं से इसे मुड़ा लेंगे और इस तरह सिलाई को ही चलाएंगे। इस तरह देखिए हमने ये तीन तीन फंदे कर कर घटा दिए हैं। फिर हमने ये पूरी लाइन यहाँ तक रेड से ही चलाई है। फिर हम इसके बाद फिर रेड से तीन तीन फंदे करके यहाँ से तीन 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 करके फिर घटाएंगे। उसके बाद फिर रेड पूरी लाइन चला देंगे। इस तरह देखिए ये हमने रेड से चला ली है, डबल बार रेड का किया है, तीन तीन फंदे कर कर घटाए थे और ये सिलाई हमने पूरी चला दी है। अब इसके ऊपर हम ब्लैक करेंगे इसकी तरह, जैसे ये ब्लैक करें हैं, तीन पहले पूरी सिलाई चलेगी, तीन घटा दिए, फिर दूसरी पे तीन, फिर तीसरी पे तीन, फिर चौथी पे तीन, पांचवी पे तीन, इस तरह तीन तीन करके फंदे घटाएंगे और इस तरह हमारी पूरी कली बन जाएगी। ये तीन फंदे छोड़ दिए हैं और ये धागा आगे कर लिया है, ये फिर पूरी सिलाई बुन लेंगे। फिर अगली सिलाई पर हम तीन करेंगे और इस तरह ये हमारा मोजा बनेगा। इस तरह देखिए ये हमने तीन तीन करके तीन तीन करके पूरे फंदे छोड़ दिए और इस तरह देखिए हमारा ये ब्लैक भी चल गया है। अब इसके बाद हम इस तरह बनाएंगे, ये लाइन है, इस तरह हमारा पूरा मोजा बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह देखिए हमारा इतना बन चुका है मोजा। ये देखिए दो लाइनें चल चुकी हैं। ये इस तरह हमें ये पांच लाइनें चलानी है, अभी तीन बाकी हैं।
इस तरह देखिए ये हमारी पांच लाइनें चल चुकी हैं ये। अब यहाँ से हम रेड करेंगे इस तरह। ये जैसी रेड चली हैं, इस तरह रेड चलेंगी और इस तरह हमारा मोजा बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह देखिए हम दो का एक फंदा करेंगे और इस तरह हम अपना उतार देंगे। इस तरह देखिए हमारा मोजा बनकर तैयार हो गया है। इस तरह देखिए ये हमारे छोटे बच्चों की जूती बनकर तैयार हो गई हैं। आपको हमारी जूती अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.